दोस्तों फूलगोभी की फसल में यूरिया का प्रयोग करना सही है या नहीं है, यानी प्रयोग आपको यूरिया का इसमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर करना चाहिए तो कितनी मात्रा में करना चाहिए, और फूलगोभी की कौन सी अवस्था में आपको यूरिया डालनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों आज का वीडियो बनाने का मुख्य उद्देश्य ये है कि हमारे जो किसान भाई हैं जो पहली बार फूलगोभी की खेती कर रहे हैं या फिलहाल फूलगोभी की खेती में बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल भी अनुभव नहीं है उनको, वो क्या गलती करते हैं कि फूलगोभी की अच्छी ग्रोथ के चक्कर में उसमें बेशुमार जो है यूरिया का प्रयोग कर लेते हैं और उसके बाद में उनकी फूलगोभी के फूल की क्वालिटी है वो बिल्कुल बेकार हो जाती है, ख़राब हो जाती है। क्योंकि यूरिया से आप प्लांट का ग्रोथ तो कर सकते हो लेकिन फूल की जो क्वालिटी है वो आपकी ख़राब हो जाती है। अगर आपने बेशुमार यानी कि ज़्यादा मात्रा में यूरिया प्रयोग कर लिया या फिर गलत समय पर अगर आपने यूरिया डाल दी अपनी फूलगोभी में तो आपके फूलगोभी का जो फूल है वो हंड्रेड परसेंट ख़राब होना ही होना है, पूरी तरह से वो फट जाएगा, बेकार हो जाएगा और आपकी पूरी फसल जो है छोटी सी गलती की वजह से बर्बाद हो सकती है। तो अगर आप फूलगोभी की खेती करते हैं और फिलहाल आप यूरिया डालने की सोच रहे हैं तो पहले इस वीडियो को आप पूरा वॉच कर लीजिएगा। चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. दोस्तों अक्सर फूलगोभी में किसान भाई क्या करते हैं, यूरिया का प्रयोग करते हैं और करना भी चाहिए। शुरुआती अवस्था में आपको यूरिया का प्रयोग कर लेना चाहिए, लेकिन उसकी एक मात्रा होती है, सही मात्रा में आपको यूरिया का प्रयोग करना चाहिए जिससे आपके फूलगोभी की जो है ग्रोथ भी थोड़ी सी बढ़ जाती है और उसमें हरापन भी आपको बराबर देखने को मिल जाता है। फूलगोभी में ग्रोथ अगर सही होगी, ग्रोथ अच्छी नहीं होगी तो फूल की क्वालिटी भी आपकी सही नहीं हो सकती। लेकिन अगर आप गलत समय पर या ज़्यादा मात्रा में फूलगोभी में यूरिया का प्रयोग कर लेते हैं तो इससे आपका फूल का जो क्वालिटी है वो बिल्कुल भी ख़राब हो जाता है। दोस्तों ज़्यादातर किसान भाई क्या करते हैं, जब हमारी फूलगोभी फूल की अवस्था में आती है या फिर उसमें फूल बनना शुरू हो जाता है उस समय उसमें यूरिया डाल देते हैं ताकि जल्दी से फूल की ग्रोथ हो, प्लांट की ग्रोथ हो और जल्दी से मंडी में आपका फूल पहुंचेगा तो मार्केट भी आपको अच्छा मिलेगा, मंडी भाव अच्छे मिलेंगे। इस चक्कर में वो यूरिया डाल देते हैं उस समय। और अगर आपने पहले भी नाइट्रोजन डाल दी है, यूरिया पहले भी डाल रखी है और उस समय अगर आपने ज़्यादा मात्रा में यूरिया डाल दी या फूल बनने की अवस्था में और आपने यूरिया डाल दी तो 100% यकीनन मान के चलिए कि आपकी फूलगोभी के जितने भी फूल आ रहे हैं या आने वाले हैं सारे फूल ख़राब होने वाले हैं। एक भी फूल आपको सही अवस्था में नहीं मिलेगा अगर आपने गलत समय पे या फिर ज़्यादा मात्रा में आपने उस समय यूरिया डाल दी तो आपका जो प्लांट है दोस्तों, इससे क्या होगा, उस समय अगर आप यूरिया डालते हैं, यूरिया अगर आप किसी भी प्लांट में डालोगे तो उसकी ग्रोथ होगी, प्लांट की ग्रोथ होगी तो उस समय आपके फूल की भी ग्रोथ होगी। जिस समय फूल निकल रहा है पहले से आपने उसमें नाइट्रोजन डाल रखी है और उसके बाद में उस अवस्था में आपने और नाइट्रोजन डाल दी और यूरिया डाल दी तो आपके अचानक से फूल की भी ग्रोथ होगी और बेवजह और एक्स्ट्रा जब फूल की ग्रोथ होगी उस समय तो आपका जो फूल है वो फटेगा ही फटेगा, सौ परसेंट फटेगा, कोई भी उसको रोक नहीं सकता अगर आप यूरिया आप उस अवस्था में डालते हो तो। और दोस्तों फूलगोभी की ये अवस्था एक ऐसी अवस्था होती है जिस समय फूल बनने शुरू हो जाते हैं और फूल ख़राब होने लगते हैं, उस समय फिर आप चाहे कोई भी खाद डालो या फिर कोई भी स्प्रे करो, ऐसा कोई खाद नहीं है, ऐसा कोई भी स्प्रे नहीं है कि उस समय अगर आप फूल ख़राब होने लग गए और आप ऐसा कोई स्प्रे या ऐसी कोई खाद डाल दोगे तो आपके फूल जो है वापस सही होने लगेंगे या फिर सही अवस्था में आपके फूल निकलने शुरू हो जाएंगे। ऐसा कोई खाद या कोई स्प्रे नहीं है। अगर एक बार आपने गलत चीज़ें डाल दी अपनी फूल गोभी में उस अवस्था में, तो आपके जो फूल की क्वालिटी है वो ख़राब होनी ही होनी है। तो आपको इस अवस्था में बिल्कुल भी जो है नाइट्रोजन का प्रयोग नहीं करना है, यूरिया का प्रयोग जो है वो नहीं करना है। तब आपको कौन सी अवस्था में यूरिया डालनी चाहिए ये आप ध्यान से सुन लीजिएगा। जब आपकी फूल गोभी का प्लांटेशन कंप्लीट हो जाए, रूट्स ठीक तरह से बननी शुरू हो जाए, नई जड़ों का विकास होने लग जाए, या फिर आपका जो प्लांट है वो फूट करनी शुरू कर ले, यानी ग्रोथ करनी शुरू हो जाती है, उस समय हम क्या करते हैं, 20-25 दिन की जब अवस्था होती है हमारे प्लांट की, उस समय हम निराई गुड़ाई का कार्य करते हैं। तो दोस्तों जब आप निराई गुड़ाई का कार्य करें उसी समय आपको नाइट्रोजन देनी है। और दोस्तों यूरिया की जो मात्रा है वो आपको एक निर्धारित मात्रा में ही यूरिया देनी है, ज़्यादा मात्रा में यूरिया नहीं देनी है। क्योंकि दोस्तों फूलगोभी एक ऐसी Crop है जिसमें अगर आप अंधाधुंध यूरिया का प्रयोग करते हैं तो इसका सीधा असर आपके फूल की क्वालिटी पे पड़ता है। तो आपको इस अवस्था में जो है यूरिया की मात्रा जो है वो रखनी है। एक एकड़ के हिसाब से आप 20 से 25 केजी यूरिया ही आपको काम में लेनी है और वो भी आप छिड़काव विधि से अपने खेत में बिखेर कर और उसके बाद में सिंचाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है। ज़्यादातर किसान भाई क्या करते हैं, जब यूरिया डालते हैं इस विधि से, यानी निराई गुड़ाई के समय यूरिया डालते हैं, वहाँ पर भी एक गलती करते हैं कि यूरिया को एकदम जड़ के पास में डाल देते हैं, प्लांट की जड़ों में डाल देते हैं एकदम नज़दीक में। वहाँ पर आपको इस तरह से नहीं डालना है, प्लांट के एकदम नज़दीक यानी कि एकदम तने के पास में आपको यूरिया नहीं डालनी है। आपको सिर्फ छिड़काव विधि से छिड़क देना है, एक एक प्लांट के पास में आपको यूरिया नहीं डालनी है। और अगर आप प्लांट के पास डाल भी रहे हैं तो आप करीब उससे थोड़ा सा दूर डालें, एकदम नज़दीक में आप प्लांट के एकदम जड़ों के पास में आप यूरिया नहीं डालनी है। और आपको जो मात्रा बताई है उसी मात्रा में डालनी है। निराई गुड़ाई के समय आप 20 से 25 केजी यूरिया का उपयोग कर सकते हैं और उसके बाद में फिर आपको यूरिया अपनी फूलगोभी की फसल में बिल्कुल भी नहीं डालनी है। और बाकी सारे पोषक तत्व आप डाल सकते हैं, जैसे बारह इकसठ जीरो आप डाल सकते हैं, तेरह जीरो पैंतालीस डाल सकते हैं, जीरो बावन चौंतीस डाल सकते हैं, कैल्शियम डाल सकते हैं, बोरॉन डाल सकते हैं। सब Fertilizer के वीडियो ऑलरेडी मैंने बना रखे हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो आप जाके देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद में आपको यूरिया का प्रयोग अपनी फूलगोभी की फसल में बिल्कुल भी नहीं करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में दी गई जानकारियाँ अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।